जहिंद दोस्तो आज की वीडियो में हम यह जानेंगे कि अगर हमें 5000 रुपे पर मंद mutual fund में निवेश करना है तो किन बातों को ध्यान में रख कर हमें mutual fund में निवेश करना चाहिए लोड़ दोस्तो जो सबसे पहला parameter या फिर सबसे पहले देखने वाली चीज है वो यही है कि हमें हमेशा एक based mutual fund में निवेश करना चाहिए 5000 रुपे ही नहीं अगर हम 100 रुपे पर मंद भी निवेश करते हैं तब भी हमें एक based mutual fund का चुनाव करना चाहिए और आज की वीडियो में 5000 रुपे पर मंद की mutual fund की portfolio है उसे भी create करके मैं आप सभी को दिखाऊँगा लेकिन उससे पहले यह जान लिजे कि सिर्फ अच्छे mutual fund का चुनाव कर लेना ही बर काफी नहीं होता है हमें कुछ और बातों को ध्यान में रख करके mutual fund में निवेश करना चाहिए ताकि हमारी investment की journey आसान हो सके हम अपने portfolio को बड़े ही आसानी से manage कर सके हमें अपनी portfolio को manage करने में कोई जादा effort ना लगाना पड़े इस तरह की बातों को ध्यान में रख करके ही हमें mutual fund में निवेश करना चाहिए तो आज की वीडियो बहुत informative होगी इसलिए मैं request करूंगा आप सभी से कि वीडियो को अन तक जरूर देखेगा तो स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में आसा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे मैं हूँ अनवर अंसारी चलिए पेस करते हैं तो दो मूचल फंड की स्कीम में निवेश करने के लिए सबसे पहले हमें एक एप में register करना होता है तो जो दूसरी सबसे एहम बात होती है वो यही होती है कि हम जिस मूचल फंड के एप में register करने जा रहे हैं उसमें हमें सारी सुबधाय मिल रही है या फिर नहीं मिल रही है सपोस किज़े हम ऐसे एप में निवेश करते हैं जिसमें SIP को modification करने का कोई भी option नहीं है और हमारी income बढ़ जाती है हमारी salary बढ़ जाती है हम चाहते हैं कि अब थोड़ा सा जादा पैसा हम निवेश करें तो अगर हमने ऐसे एप में निवेश किया है जहां SIP को modification करने का option नहीं है तो हमें करना यह होगा कि हमें एक और SIP register करनी होगी या फिर जिस mutual fund में निवेश कर रहे हैं उसी का एक similar SIP और register करना पड़ेगा तब ही हम जादा पैसा निवेश कर सकते हैं लेकिन अगर हम हम एक ऐसे एप में निवेश कर रहे हैं जिसमें SIP को modification करने का option है तो हम यह कर सकते हैं जैसे suppose कि जिए पहले हम 2000 रुपे पर मत निवेश कर रहे थे अब हम चाहते हैं कि 3000 रुपे पर मत हम निवेश करें तो हम अपने SIP को बड़े ही आसानी से मोडिफाई करके 3000 रुपे पर मत निवेश करने लगेंगे अगले महिने से हमारा 3000 रुपे पर मत जाने लगेगा और हमेशा ऐसा तो नहीं हो सकता है हर सीचोशन में तो ऐसा नहीं हो सकता है हम हमेशा जो सेलरी है जो इंकम है उसे पढ़ने की ही बाते करते हैं हो सकता है कभी हमारी इंकम घट भी जाए किसी कारण से कुछ समय के लिए हमारे बास नोकरी नहों तो हमें SIP को पावज करने का भी ऑप्शन मिले हमें SIP का जो एमांट है उसे डाउन करने का भी option मिले हम 2000 रुपे के साइपी करते थे अब चाहते हैं कि एक हजार रुपे के साइपी करें अब हम चाहते हैं कि जो SIP का installment का date है उसे हम change कर दें तो इस तरह की सारी features हमें मिलने चाहिए इस तरह के app में आपको निमेज करना है और जिस app के बारे में मैं आप सभी से बाते कर रहा हूँ जिसका link पर description box में हमेशा आपको दे देता हूँ उस app में भी ये features है तो दूसरा जो काम important आपको करना है वो यही करना है कि आपको ऐसे एप में register करना है जिसमें SIP को modification करने का option हो तब ही आ आपने portfolio में रखने की जोरत आपको नहीं पड़ेगी तो दूसरी जो सबसे important बात है वो यही है कि जिसमी mutual fund के app में आप निवेस कर रहे हैं उसमें सारे features होने चाहिए SIP का modification करने का option तो जरूर से होना ही चाहिए और तीसरी बात जिसका आपको ध्यान रखना है अगर इस ब SIP का selection कर लेते हैं तो आप चाहा करके भी इस SIP में modification नहीं कर पाएंगे आप SIP का amount ना तो बढ़ा पाएंगे ना तो घटा पाएंगे ना तो date change कर पाएंगे अगर वो SIP AMC SIP हुई तो अब सवाल आता है कि यह AMC SIP क्या होती है यह AMC SIP कौन सी होती है तो देखिए AMC SIP व SIP में सी मुलके फंड, SBS मुलके फंड, TATA S मुलके फंड, यह सारे AMC SIP है अगर इनमें आप SIP क्रेट करते हैं तो आप SIP में modification नहीं कर पाएंगे तो इस बात का आपको ध्यान रखना होगा जब भी आप SIP क्रेट करते हैं कि हमें modification करना है या पिर नहीं करना है खायर यह जो existing SIP चल रही सपोस कीजे कि हमने 1000 रुपए का SIP क्रेट कर लिया अब उसको हम modify नहीं कर पा रहे हैं तो पहले उसको cancel कीजे अब फिर से आप 2000 रुपए के SIP क्रेट कर लिजे तो इस तरह से भी कर सकते हैं लेकिन उसमें modify करने का option नहीं मिलेगा आपको चालू SIP को आप modify नहीं मिलेगा तो तीसरी हमें इस बात का ध्यान रख करके mutual fund में newest करना है और चौथी जिस बात का आपको ध्यान रखना है वो है number of SIP अब आप यहां पे बोल सकते हैं कि भाई आप यहां पे number 3 तक ही लिखे हैं और 4 कैसे बता रहें तो भाई मैंने आपको extra पहले बता दिय है कि हमें based mutual fund का selection करना चाहिए दूसरे में है SIP modification तीसरे में है AMC SIP और 4 में है number of SIP तो समझने की फेर है आप समझ लिजेगा मैं जान रहा हूं कि आप समझदार बेखती हैं तो number of SIP जब भी हमें mutual fund में newest करना हो और हम शुरुआती दोर में हैं या फिर पुराने भी हैं तो number of SIP हमें कम ही रखना चाहिए तो इस बात का भी आपको ध्यान रख करके mutual fund में newest करना है अब जैसा कि मैंने वीडियो को सुरात में आप सभी से कहा कि मैं 5,000 रुपे की portfolio बना कर दिखाऊंगा तो चलिए अगर मुझे 5,000 रुपे पर मन्त mutual fund में newest करना होता है तो मैं किस mutual fund क इसकी में newest करता है चलिए मैं उसे आपको यहाँ पर लिख करके बताता हूँ तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर 5000 रुपे पर मन्त की portfolio बना ली है और मुझे लगता है कि one of the best portfolio हो सकता है यह 2026 के लिए अगर आपको 5000 रुपे पर मन्त mutual fund में newest करना है त लेकिन सवाल आता है कि इस portfolio में यही fund क्यूं और अगर इस portfolio में निवेश करना है तो कैसे हम निवेश कर सकते हैं तो दोनों ही बातों पर चर्चा करेंगे तो सबसे पहले इस fund में आप देख सकते हैं सोरी इस portfolio में देख सकते हैं कि पराग पारिक flexi care fund है तो जब हम पराग flexi के fund में निवेश करते हैं तो हमें अच्छा खासा exposure large cap stocks में मिल जाता है और साथ ही साथ हमें foreign equity में भी exposure मिल जाता है तो कहीं ने कहीं ये fund हमारे portfolio को stable करता है दूसरे number पर SBI contra fund है तो SBI contra को जानी रहें आप कि ऐसे stocks में ये निवेश करता है जो value for money है किसी कारण से stock market उनी stocks को avoid करके रखे हैं ऐसे stocks में ये fund निवेश करता है तो आगे आने वाले समय में इस तरह के stocks में अच्छा return मिलने के chances होते हैं इसलिए ये fund ऐसे stocks में निवेश करते हैं तो value oriented stocks में निवेश करने के लिए contra fund है और तीसरा quant small cap fund अगर आपको तेज return चाहिए तो आप देखी सकते हैं कि quant small cap fund हमेशा एक नंबर पे रहता है तो इसलिए यहाँ पे तेज return पाने के लिए quant small cap fund तो मेरे ख्याल से ये 3 fund 5,000 रुपे पर मंद के साइपी के लिए आप consider कर सकते हैं और अगर किसी को इस portfolio में 5-10 साल के लिए निवेश करना है तो मेरे ख्याल से 2,000 रुपे पराग पारी flexi cap fund में जाना चाहिए 2,000 रुपे SBI contract fund में जाना चाहिए और 1,000 रुपे quant small cap fund में जाना चाहिए इस तरह से मारा total amount 5,000 रुपे का हो सकता है स्वरी हो सकता है नहीं हो जाएगा और अगर किसी को 10 से 15 साल के लिए निवेश करना है तब फिर आपको कुछ changes करना होगा आप 1,000 रुपे डाल सकते हैं पराग पारी flexi cap fund में 2,000 डाल सकते हैं SBI contract में और 2,000 रुपे डाल सकते हैं quant small cap fund में तो मेरे ख्याल से अगर 2024 में आप 5,000 रुपे पर मंद निवेश करने के सोच रहे हैं तो अगर इन fund के साथ में जाते हैं तो मेरे ख्याल से अच्छा हो सकता है आपको आने वाले futures में अच्छा return मिल सकता है तो ये थी वो portfolio जिसमें आप 5,000 रुपे पर मंद निवेश कर सकते हैं I hope कि आपको अच्छी लगी होगी तो दोस्तो मेरी यही कोशिस रहती है कि जो भी चीजे मैं वीडियो के अंदर में आप सभी को बता रहा हूं वो आप सभी को असानी से और सरलता से समझ में आज सके तो अगर वाकए में आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लैक जरूर कर दिजिएगा तब हमें free of cost कोई notify करें कि अभी हमें लंसम करना चाहिए तो इसके लिए मैंने टेलिग्राम चैनल बनाया है जिस टेलिग्राम चैनल का लिंक पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूं और कुछ करते हैं तो मेरी सर्विस आपको lifetime free of cost मिलते रहेगी इस वीडियो का आखिर मैं आपसे इतना ही कहना चाहता हूं कि आपना और अपने फैमिली का बहुत ख्याल रहेगा मैं मिलूँगा इसी तरह किसी और वीडियो में तब तक के लिए बाइ